अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि उड़ीसा के चांदीपुर एकीकृत परीक्षण रेंज से ballistic missile पृथ्वी दो का सफल परीक्षण किया गया है। तो आज हम लोग prithvi-II missile के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। अगर इससे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाएं तो उसके आंसर आप लोग आसानी से दे सकेंगे। पहले आप लोग एक बार चलिए map पर और उड़ीसा को देख लीजिए और देखिए, कोई भी राज्य किसी भी कारण से चर्चा में रहता है तो उस राज्य के बारे में भी एक सामान्य जानकारी रख लिया करिएगा। देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है और आप देखते हैं कि अगर पड़ोसी पाकिस्तान हो, चाइना हो, अफगानिस्तान हो और आप देखिए कि नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार हो, तो हमें अपनी रक्षा क्षेत्र पर ध्यान देना ही होता है। उड़ीसा की अगर हम लोग बात करें तो ये उड़ीसा है और इसकी राजधानी भुवनेश्वर है और इसकी सीमा पश्चिम बंगाल से लगती है, झारखंड से लगती है, छत्तीसगढ़ से लगती है और आंध्र प्रदेश से लगती है। आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में इक्कीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें हैं और इसका क्षेत्रफल एक लाख पचपन हजार सात सौ सात वर्ग किलोमीटर में आपका उड़ीसा फैला हुआ है। ठीक है, और prithvi-II missile की बात करें तो पृथ्वी दो देश में विकसित सतह से सतह पर मार करने वाली शॉर्ट रेंज ballistic missile है और जिसकी रेंज लगभग आप देखेंगे दो सौ पचास से तीन सौ पचास किलोमीटर है और यह एक टन पेलोड ले जाने में भी सक्षम है अपने साथ। और देखिए, सतह से सतह पर मार करती है, ये आप लोग जरूर याद रखा करिएगा। कई बार प्रीलिम्स में इस तरह के पॉइंट पूछ लेता है कि ये सतह से हवा में मार करती है या फिर सतह से सतह पर करती है, तो सतह से सतह पर मार करने वाली missile है। पृथ्वी सेकेंड वर्ग एकल चरण तरल ईंधन वाली missile है और जिसमें पाँच सौ से एक हज़ार किलोग्राम की वारहेड माउंटिंग क्षमता भी है। यह एक प्रमाणित missile है जिसमें उच्च सटीकता के साथ लक्ष्यों को भेदने की क्षमता है। इसमें यह अत्याधुनिक missile अपने लक्ष्य को भेदने के लिए कुशल प्रक्षेप, प्रक्षेप वाक्य के साथ उन्नत जड़त्वीय निर्देश प्रणाली का उपयोग करती है। इसे शुरू में भारतीय वायुसेना के लिए प्राथमिक उप-, उपयोगकर्ता के रूप में विकसित किया गया था, बाद में इसे भारतीय सेना में शामिल किया गया। और जब missile को वर्ष दो हज़ार तीन में पहली बार भारत के सामरिक बल कमांड में शामिल किया गया था, तब ये आप देखेंगे कि I G M D P के तहत विकसित पहली missile थी ये। और इसके विकास की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि भारत की रक्षा और अनुसंधान विकास संगठन द्वारा एकीकृत निर्देशित missile विकास कार्यक्रम के अंतर्गत विकसित है। अब आप लोग कहोगे कि डी आर डी ओ क्या है ये, DRDO, defence research और एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है। और इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसका आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। तो इसी के द्वारा ये विकसित की गई है। prithvi missile की बात करें तो prithvi missile प्रणाली में सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी की विभिन्न सामरिक बैलिस्टिक मिसाइलें शामिल हैं। और इसका विकास उन्नीस सौ तिरासी में शुरू हुआ था और भारत की पहली स्वदेशी ballistic missile थी ये। इसका पहला परीक्षण उन्नीस सौ अट्ठासी में श्रीहरिकोटा शाह सेंटर में से किया गया था। इसकी रेंज आप देखेंगे 150 से 300 किलोमीटर है। पृथ्वी एक और पृथ्वी तीन सैनिक की मिसाइलों के नौ सैनिक संस्करण का कोड नाम धनुष है और सोवियत संघ एस ए टू सतह से हवा में मार करने वाली missile है। और वर्ष 1950 के दशक के मध्य विकसित सोवियत S A two missile Soviet संघ की सतह से हवा में मार करने वाली पहली ये प्रभावी प्रभावी missile थी। और पृथ्वी एक missile वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में भारतीय सेना में कारगर है उन्नीस सौ चौरानवे से। और कथित तौर पर प्रहार missile मिसाइलों को पृथ्वी एक missile से बदला जा रहा है। prithvi-II missile वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से काम कर रही है, सेवा में है। और 2004 में 350 किलोमीटर की किलोमीटर की अधिक विस्तारित रेंज वाली पृथ्वी तीन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। कब? 2004 में। तो ये भी याद रखिएगा। और मुझे लगता है कि इतने पॉइंट काफ़ी हैं prithvi missile के बारे में। अगर इनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो बेहतर है कि आप लोग आंसर देने की स्थिति में पहुंच जाएंगे। एक काम और किया करिएगा, आप लोग देखिए किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, चाहे स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो या वनडे एग्जाम हो, जो आपके संगठन है ना छोटे-छोटे, फिर चाहे वो राष्ट्रीय स्तर के हों या अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों, इनके बारे में ज़रूर पढ़ लिया करिएगा। इनसे आप देखेंगे कि हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डीआरडीओ हो गया या फिर आप देखिए इसरो हो गया आपका, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहा हूँ। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। बेंगलोर में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। हमारी अंतरिक्ष एजेंसी है भारत की। एक नासा आप लोग सुनते हैं, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है नासा। और इसका अगर आप लोगों को हेडक्वार्टर देखना है तो वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा। और इसकी स्थापना उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। ये काफ़ी चर्चा में बनी रहती है। चलिए, आप लोगों को कोई सुझाव हो या मेरे लिए सलाह हो, सवाल हो आपका, तो नीचे आप लोग भेज सकते हैं।